Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे कैबरगोलिन टैबलेट्स के बारे में। तो हम सीखेंगे ये मेडिकेशन के बेसिक यूज़ के बारे में, साथ ही जानेंगे उसका डेली डोज वगैरह क्या होता है, वर्किंग क्या होता है और साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह को हम सीखेंगे ये लेक्चर के अंदर डिटेल में। तो यहाँ पे आप जो टाइटल स्लाइड के अंदर देख रहे हैं कि कैबरगोलिन के जो टैबलेट का जो ब्रांड नेम है वो है कैबगोलिन करके 0.5 मिलीग्राम के ये टैबलेट्स जो है वो मार्केट में अवेलेबल होते हैं। और इसके जो मैन्युफैक्चर्स के हम देखें तो वो सन फार्मा जो है वो मैन्युफैक्चर करता है। साथ ही ये टैबलेट्स के कौन से अलग अलग ब्रांड्स होंगे वो भी हम जानेंगे और सीखेंगे डिटेल फार्माकोलॉजी ऑफ कैबरगोलिन। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, disease and medicine related course PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो आप सीख पाएंगे मेडिसिन के बेसिक यूज़ के बारे में, एक्सेस करिए उनके पीडीएफ एंड पीपीटीज और वीडियो लेक्चर, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में PharmaRocks की ऐप ऊपर। तो आप सीख पाएंगे मेडिसिन के बेसिक यूज़ के बारे में, उनका डोज क्या रहता है, साइड इफ़ेक्ट्स, वार्निंग, CONTRAINDICATIONS, तो सभी जानकारी आपको पूरी मिलेगी, वो भी सरल भाषा में। तो डाउनलोड करिए PharmaRocks और एक्सेस करिए ये कोर्स एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस के अंदर। तो study material, test series and video lectures के लिए ज़रूर से डाउनलोड करिए app PharmaRocks. Android user Android app download करें गूगल प्ले स्टोर पर से, आईफोन यूज़र ऐप स्टोर से। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब समझते हैं कैबरगोलिन टैबलेट्स के बारे में। तो कैबरगोलिन जो है वो अर्गोट डेरिवेटिव मेडिसिन्स कही जाती है और ये जो है वो पोटेंट डोपामाइन रिसेप्टर एगोनिस्ट है। कि जैसे हम सीखते हैं कि कुछ मेडिसिन्स एंटागोनिस्ट होती है, इनहिबिटर्स होती है, ब्लॉकर्स होती है अलग अलग रिसेप्टर की, तो उसी तरह से ये मेडिकेशन जो है वो डोपामाइन रिसेप्टर से बाइंड होती है। मतलब कि ये मेडिकेशंस डोपामाइन रिसेप्टर से बाइंड होकर अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देती है और वो भी डी टू रिसेप्टर्स पे। तो इसी के लिए उसको कहा जाता है एगोनिस्ट। कि एगोनिस्ट मेडिकेशंस ऐसे होते हैं कि जो रिसेप्टर से जो है वो बाइंड होते हैं और बाइंड होकर अपनी इफ़ेक्ट जो है वो देते हैं खासकर। और ये मेडिकेशन भी उसी तरह से कि जो डोपामाइन रिसेप्टर से बाइंड होके अपना फार्माकोलॉजिकल एक्शन देता है और डोपामाइन रिसेप्टर एगोनिस्ट कही जाती है ये। जबकि कुछ मेडिकेशंस अगर रिसेप्टर से बाइंड होके उनको इनहिबिट करे उनकी एक्शंस को, तो उसको हम एंटागोनिस्ट कहते हैं। तो कैबरगोलिन जो टैबलेट है वो डोपामाइन एगोनिस्ट कही जाती है और ये खासकर 0.5 मिलीग्राम के डोज के अंदर अवेलेबल होती है और ये मेडिकेशन बेसिकली यूज़ होती है हाइपरप्रोलैक्टेमिया को ट्रीट करने के लिए।
तो यहाँ पे आप ये अच्छे से वर्ड समझिए कि लिखा है कि हाइपर प्लस प्रोलेक्टेनिमिया, तो उसका मतलब ये होता है कि जो प्रोलैक्टिन हार्मोन होता है कि जिसके अंदर ये प्रोलैक्टिन का जो लेवल काफ़ी हाई होता है नॉर्मल से, तो ऐसी कंडीशन को हाइपर प्रोलैक्टेनिमिया कहा जाता है। तो ये बीमारी को ठीक करने के लिए, ये प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए कैबरगोलिन के जो टैबलेट्स है वो प्रिस्क्राइब की जाते हैं। तो कैबरगोलिन जैसे हमने सीखा कि ऐसे क्लास का मेडिकेशन कहा जाता है फार्माकोलॉजी के अंदर कि जो डोपामाइन रिसेप्टर एगोनिस्ट क्लास के जो अलग अलग मेडिकेशंस होते हैं उसी में से ये है कैबरगोलिन। और ये क्या करती है, आपके बॉडी के अंदर डिक्रीज करती है प्रोलैक्टिन हार्मोन के लेवल को, कि जिससे हाइपर प्रोलैक्टेमिया की जो कंडीशन होती है वो ठीक होती है। तो ये ऐसे अलग अलग कंडीशंस और सिम्टम्स को कम करता है कि जो हाइपर प्रोलैक्टेमिया के साथ जो है वो एसोसिएटेड है। तो अब आप समझिए कि हाई लेवल ऑफ प्रोलैक्टिन कि जिसको हम मेडिकल टर्म्स के अंदर कहते हैं हाइपर प्रोलैक्टिनेमिया, तो नॉर्मल वैल्यूज़ आप यहाँ पे देखिए कि जो मेल के अंदर, पुरुषों के अंदर इसका लेवल होता है दो से लेकर अठारह नैनोग्राम पर मिलीलीटर। नॉन प्रेग्नेंट फीमेल्स के अंदर होता है दो से लेकर ट्वेंटी नाइन नैनोग्राम पर मिलीलीटर और प्रेग्नेंट फीमेल्स के अंदर इसकी वैल्यू होती है दस से लेकर दो सौ नौ नैनोग्राम पर एम एल जितना। तो अब क्या होता है कि ये नॉर्मल वैल्यू से जब आप टेस्ट करवाते हैं ब्लड टेस्ट और उसमें प्रोलैक्टिन लेवल जब हाई होता है तो वो कंडीशन कही जाती है हाइपर प्रोलैक्टेमिया। तो उसको ठीक करने के लिए ही ये मेडिकेशन खासकर यूज़ की जाती है कि जो रिड्यूस करती है प्रोलैक्टिन के लेवल को। तो नेचुरल एक सब्सटेंस है प्रोलैक्टिन कि जिसका हाई लेवल जब होता है तो वो जो है वो ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान हेल्प करता है कि जो मिल्क प्रोडक्शन जो होता है उसमें वो काफ़ी हेल्प करता है कि जब प्रोलैक्टिन का लेवल अच्छे से मेंटेन रहता है तो ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान जो मिल्क सिक्रेशन जो है वो अच्छे से होता है। बट कई बार क्या होता है कि बिना प्रेगनेंसी के भी या फिर बिना ब्रेस्ट फीडिंग पीरियड के भी कई बार ये हार्मोन का लेवल आपके बॉडी के अंदर हाई होता है। तो अगर बिना प्रेगनेंसी और बिना ब्रेस्ट फीडिंग के पीरियड के दौरान अगर इसका लेवल ज़्यादा है, मतलब कि जो नॉन प्रेग्नेंट फीमेल्स की जो हम बात कर रहे हैं तो उनमें ये नॉर्मल लेवल है कि दो से लेकर ट्वेंटी नाइन नैनोग्राम पर मिलीलीटर जितना होना चाहिए। बट यहाँ पे वो लेवल समझो कि इंक्रीज़ होता है तो उस वक्त प्रॉब्लम क्या होते हैं कि अलग अलग सिम्टम्स डेवलप होते हैं, जैसे कि इनफर्टिलिटी के प्रॉब्लम्स होते हैं वुमेंस के अंदर, दूसरा सेक्सुअल प्रॉब्लम्स होते हैं एंड बॉर्न लॉस जैसे कंडीशन होती है कि ये तीन प्रॉब्लम्स होते हैं कि जब ये प्रोलैक्टिन हार्मोन का लेवल आपकी बॉडी के अंदर बढ़ जाता है। तो प्रोलैक्टिन जो है वो स्पेशली लेवल जो है वो इंक्रीज़ होता है तो उसका रीज़न होता है कि आपकी जो बॉडी के अंदर जो पिट्यूटरी ग्लैंड है तो वहाँ पे कोई प्रॉब्लम है, तो कई बार ये रीज़न के कारण भी प्रोलैक्टिन का लेवल जो है वो इंक्रीज़ होता है कि वहाँ पे हार्मोनल प्रॉब्लम है या फिर आपके पिट्यूटरी ग्लैंड के अंदर ट्यूमर है, हार्मोनल इम्बैलेंस हो चुका है, तो ये सभी रीजंस के कारण ये होता है। और जब प्रोलैक्टिन का लेवल हाई हो जाता है तो जो ओवैल्यूशन जो होता है वुमेंस के अंदर वो जो है वो चेंज हो जाता है कि प्रॉपर टाइम पे ओवैल्यूशन नहीं होता, मेंस्ट्रुअल साइकिल डिस्टर्ब हो जाता है कि जो मेंस्ट्रुअल पीरियड की जो रेगुलरिटी जो होती है वो इरेगुलर हो जाते हैं और ब्रेस्ट में से जो है वो मिल्क प्रोडक्शन होना जो है वो स्टार्ट होता है। तो ये सब कॉम्प्लिकेशंस होना स्टार्ट होता है कि जब नॉन प्रेग्नेंट फीमेल्स के अंदर ये प्रोलैक्टिन का जो लेवल है वो इंक्रीज होता है। तो कैबरगोलिन किस तरह से काम करती है? तो कैबरगोलिन क्या करती है कि जो डोपामाइन रिसेप्टर एगोनिस्ट मेडिकेशन है तो ये क्या करेगा, डोपामाइन रिसेप्टर से बाइंड होगा और डोपामाइन रिसेप्टर से बाइंड होके क्या करेगा, ये मेडिकेशन प्रिवेंट करेगा रिलीज जो है प्रोलैक्टिन का, वो रिलीज को जो है वो प्रिवेंट करेगा। तो कैबरगोलिन क्या करती है, बाइंड होती है डोपामाइन रिसेप्टर से और डिक्रीज करती है प्रोलैक्टिन के लेवल को, कि जिससे ये मेडिकेशंस लेने के बाद जो है वो प्रोलैक्टिन का लेवल धीरे धीरे कम होके फिर से अपनी नॉर्मल रेंज के अंदर आ जाता है। अब जो कैबरगोलिन के 0.5 मिलीग्राम के जो टैबलेट्स आते हैं वो क्या करते हैं कि ये मेडिकेशन लेने के बाद जो मिल्क सिक्रेशन जो है वो कम हो जाता है और स्पेशली कि जिनको स्टिल बर्थ हुआ है या फिर मिसकैरेज हुआ है या फिर एबॉर्शन हुआ है तो उसके बाद समझे कि जो मिल्क सिक्रेशन हो रहा है तो उसको कम करने के लिए ये मेडिकेशन यूज़ की जाएगी। और ये क्या करेगा कि जो ब्रेन का जो केमिकल है डोपामाइन, जिसे हमने प्रीवियस स्लाइड में सीखा, वहाँ पे उसके साथ बाइंड होके अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन जो है वो देता है और प्रोलैक्टिन का जो लेवल है उसको रिड्यूस करेगा और जिससे क्या होगा, मिल्क सिक्रेशन जो है वो कम हो जाता है। तो अब समझते हैं कि कैबरगोलिन को कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशन को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो जैसे हमने कॉन्सेप्ट समझा कि जो कैबरगोलिन जो है वो स्पेशली प्रोलैक्टिन का लेवल कम कर दे, तो प्रोलैक्टिन लेवल बढ़ने से जिन वुमेन्स के अंदर इनफर्टिलिटी के प्रॉब्लम्स हुए हैं तो इनफर्टिलिटी को ठीक करने के लिए ये टैबलेट्स जो है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। सेकंड कि जो सेक्सुअल प्रॉब्लम्स है वुमेन्स के अंदर उसको ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन यूज़ की जाएगी। तीसरा, हाइपरप्रोलैक्टेमिया को ट्रीट करने के लिए भी ये मेडिकेशन यूज़ की जाएगी। फिर जो प्रोलैक्टिन लेवल हाई होने के कारण कई बार Polycystic ovarian syndrome का जो प्रॉब्लम देखने को मिलता है या फिर जो हम कहते हैं PCOD का प्रॉब्लम, तो उस वक्त भी ये कैबरगोलिन के जो टैबलेट्स है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं जिससे प्रोलैक्टिन लेवल को कम करके PCOD का जो है वो इलाज हो सके। फिर ऐसे केसेस के जहाँ पे हाई लेवल ऑफ प्रोलैक्टिन के कारण मिल्क सिक्रेशन हो रहा है, तो उस वक्त मिल्क सिक्रेशन को बंद करने के लिए और उसको रिड्यूस करने के लिए भी कैबरगोलिन यूज़ की जाती है। फिर जिन वुमेन्स के अंदर ओवैल्यूशन डिस्टर्ब हो गया है, इरेगुलर हो चुका है ओवैल्यूशन, तो उनको नॉर्मल और रेगुलर करने के लिए भी ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है कि कई बार प्रोलैक्टिन का जो लेवल है वो बढ़ने के कारण स्पेशली जो ओवैल्यूशन साइकिल होता है उसके ऊपर ये असर करता है, तो उसको फिर से नॉर्मलाइज करने के लिए ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। फिर उसी तरह से जो मेंस्ट्रुअल साइकिल नॉर्मल करने के लिए भी ये कैबरगोलिन के टैबलेट्स यूज़ किए जाते हैं और Amenorrhoea की कंडीशन को भी ये ठीक करेगा कि कई बार प्रोलैक्टिन लेवल हाई होने के कारण जो पीरियड्स आना बंद हो जाते हैं कि जिसको मेडिकल कंडीशन में कहा जाता है Amenorrhoea की कंडीशन, तो ये सभी कंडीशंस को ठीक करता है ये मेडिकेशन कैबरगोलिन। बट इसको किस तरह से सही तरीके से यूज़ करना है वो अब जानेंगे। तो तो PCOD के अंदर ये इस तरह से काम करता है कि स्पेशली जो रीज़न होता है PCOD का कि कई बार बहुत सारे लोगों के अंदर देखने को मिलता है कि Polycystic ovarian syndrome होने का जो रीज़न होता है कि प्रोलैक्टिन का जो सिक्रेशन है वो उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, तो उस वक्त प्रोलैक्टिन लेवल को रिड्यूस करता है ये मेडिकेशन कि जिससे ये मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज़ जो होती है PCOD के अंदर, साथों साथ ओवैल्यूशन का भी डिस्टर्बेंस देखने को मिलता है। और प्रोलैक्टिन के साथ साथ जो एंड्रोजन का लेवल भी जो कई बार इंक्रीज़ होता है तो वो भी नॉर्मलाइज करता है ये कैबरगोलिन टैबलेट की, जो ऐसे वुमेंस के लिए सही रहेगा कि जिनको PCOS and PCOD का जो प्रॉब्लम है, तो इस तरह से ये बेसिक यूज़ किया जाता है इसका PCOD के इलाज में भी। फिर बात करें उसके परफेक्ट डोज की कि कितने डोज से ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है, तो स्टार्ट की जाती है 0.5 मिलीग्राम ट्वाइस वीकली। ये खास याद रखें, वीक में दो बार लेनी होती है ये मेडिकेशन कि जब आप 0.25 मिलीग्राम वाला ये यूज़ कर लेंगे, समझो कि आप कैबगोलिन का 0.25 मिलीग्राम वाली ये टैबलेट यूज़ कर रहे हैं, तो वीक में दो बार, मतलब कि समझो कि आप फिक्स करते हैं एक डे, आपने एक फिक्स किया है वीक में एक डे मंडे फिक्स किया है और दूसरा समझो कि आपने फिक्स किया है थर्सडे।
तो हर मंडे या फिर हर थर्सडे वीक में दो बार जो है वो आप ये टैबलेट लेंगे कि टैबलेट वन लेंगे आप मंडे को और टैबलेट टू जो है वो आप लेंगे थर्सडे को। तो वीक में सिर्फ दो ही टैबलेट आपको लेनी है। फिर अगर समझे कि 0.5 मिलीग्राम का टैबलेट है तो उसको वंस अ वीक, दिन वीक में एक ही बार, कि समझे कि वीक वन है तो वीक वन में ये आप एक टैबलेट लेते हैं कि मंडे को फिक्स किया है आपने, तो हर मंडे को आप एक टैबलेट लोगे। उसी तरह से जब सेकंड वीक स्टार्ट होगा तो वीक दूसरे वीक में भी सेम मंडे को ही आपको ये टैबलेट खानी। तो ऐसा नहीं करना चाहिए कि एक वीक में मंडे को खाते हैं या फिर दूसरे वीक में फिर आप वेडनेसडे करते हैं, फ्राइडे करते हैं, ऐसा नहीं। जो भी आपने डे फिक्स किया है उसी दिन ये टैबलेट जो है वो लेनी चाहिए। फिर उसी तरह से जब थर्ड वीक आता है तो थर्ड वीक को भी सेम मंडे को ही। तो जब पॉइंट फाइव मिलीग्राम का टैबलेट है तो वीक में एक ही बार और वो भी कोई फिक्स डेट पे ही लेना है, और पॉइंट ट्वेंटी फाइव मिलीग्राम का है तो उसमें वीक में दो बार, और वो भी जो फिक्स किए है आपने डे, कि आपने मंडे या थर्सडे फिक्स किया है तो उसी दिन आपको वीक में दो बार ये टैबलेट खानी होती है। ये जो है वो ट्रीटमेंट खासकर चार से लेकर आठ वीक तक चलती है, कि ज़्यादा से ज़्यादा वन मंथ, कि एक मंथ जितना चल सकता है कि जिसमें फोर वीक जितने कवर हो गए, और ज़रूरत पड़ने पर सेकंड मंथ भी पेशेंट जो है वो टैबलेट खाता है, वो भी उसके और चार वीक तक। और मैक्सिमम जो है वो डोज उसका रहता है one milligram twice weekly, but ज़रूरत पड़ने पर ही वो डोज इंक्रीज़ किया जाता है। Usually point five milligram per week से ही प्रोलैक्टिन का लेवल जो है वो नॉर्मल हो जाता है। अब समझते हैं ये मेडिकेशन के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट। तो ये मेडिकेशंस लेने के बाद आप नोजिया जैसा फील कर सकते हैं कि जो जी मचलना, वॉमिटिंग होती है कुछ केसेस के अंदर, फिर हार्ट बर्न जैसा फील होता है कि सीने में जलन वगैरह होना, कॉन्स्टिपेशन हो जाता है कुछ लोगों को, टायर्डनेस मतलब कि थकान महसूस होना, डिजीनेस जैसा फील होना, कई बार ब्रेस्ट के अंदर पेन जैसा फील होता है, पेनफुल मेंस्ट्रुअल पीरियड्स हो सकते हैं, बर्निंग हो सकता है, नंबनेस हो सकता है, टिंगलिंग हो सकती है आपको आपके हाथ के अंदर, पैर के अंदर, लेग्स, फीट वगैरह में। तो ये उसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट है। सीरियस साइड इफ़ेक्ट देखें तो कुछ लोगों को ब्रीथिंग में शॉर्टनेस देखने को मिलती है कि कुछ केसेस के अंदर ब्रीथिंग शॉर्ट हो जाना, ऐसे साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं as a serious side effect. तो अगर आपको ऐसे कोई भी सीरियस साइड इफ़ेक्ट होती है कैबरगोलिन का एक डोज लेने के बाद, तो तुरंत ये मेडिकेशन को लेना बंद कर देनी चाहिए। सेकंड, डिफ़िकल्टी हो रही है ब्रीथिंग के अंदर कि जब आप सोते हैं तो सोते समय आपको दिक्कत हो रही है कि जब आप आ, सोते हैं उसमें जब प्रॉब्लम होती है तो खासकर बंद कर देना चाहिए, क्योंकि सोते समय जो ब्रीथिंग डिफ़िकल्टी होना काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, तो ये खास ध्यान रखें। फिर आपको कफ जैसा फील हो रहा है या फिर चेस्ट पेन होता है ये मेडिकेशन लेने के बाद, तो भी उसको जो है वो तुरंत बंद कर देना चाहिए। फिर ये मेडिकेशंस लेने के बाद एलर्जिक रिएक्शंस के तौर पे आपको स्वेलिंग जैसा हो रहा है, आपके हाथ पे, पैर पे, आपका एंकल का एरिया, लोअर लेग्स का जो पोर्शन है वहाँ पे स्वेलिंग देखने को मिल रही है, सूजन देखने को मिल रही है, तो तुरंत इसको बंद कर दे। यूरिनेशन समझो कि डिक्रीज़ हो रहा है, कि यूरिन की जो फ्रीक्वेंसी भी कम हो रही है और यूरिन फॉर्मेशन भी कम हो रहा है, तो भी उसको ना लेने चाहिए। फिर कुछ केसेस के अंदर बैक पेन जैसा होता है, साइड पेन होता है, ग्रोइन जैसा होता है, लम्स जैसा फील होना या फिर स्टमक के अंदर पेन होना, ये भी साइड इफ़ेक्ट होते हैं। और एबनॉर्मल विज़न, तो अगर आपको कोई भी ऐसे सीरियस साइड इफ़ेक्ट होते हैं तो तुरंत आपके फार्मासिस्ट या फिर डॉक्टर को कांटेक्ट करके ये मेडिकेशन के दूसरे अल्टरनेटिव जो है वो लेने चाहिए और ये मेडिकेशन को लेना तुरंत बंद करना चाहिए। CONTRAINDICATIONS देखें तो CONTRAINDICATIONS देखें तो कौन से लोगों को ये कैबरगोलिन नहीं देनी है, तो एक कैसे पेशेंट की जिनको अर्गोट मेडिकेशंस के एलर्जी होती है, कि जो अर्गोट डेरिवेटिव्स जितने भी होते हैं उनकी समझो कि आपको एलर्जी है तो कैबरगोलिन को यूज़ ना करें। हाइपर सेंसिटिविटी आपको हो जाती है अर्गोट डेरिवेटिव से, because starting में ही हमने सीखा कि कैबरगोलिन जो एक अर्गोट डेरिवेटिव मेडिकेशन है। फिर ऐसे पेशेंट की जिनको लीवर रिलेटेड प्रॉब्लम है, जिनका लीवर ऑलरेडी ख़राब है, तो वो लोग भी ये मेडिकेशन को ना लें। फिर ऐसे पेशेंट की जिनको प्रेगनेंसी के अंदर ब्लड प्रेशर जो है वो हाई रहता है, people with high blood pressure from pregnancy, कि प्रेगनेंसी के बाद आपका ब्लड प्रेशर हाई रहता है, कि प्रेगनेंसी के कारण कुछ ऐसे कॉम्प्लिकेशंस रहे हो और ब्लड प्रेशर आपका हाई रहता है प्रेगनेंसी के बाद, तो उन लोगों को ये कैबरगोलिन नहीं खानी है। फिर आपकी ऐसी हिस्ट्री के टिश्यू स्कैरिंग, किस तरह से आपके स्किन के जो टिश्यूज़ होते हैं वहाँ पे स्कैरिंग होता है, तो, तो भी यूज़ ना करें। हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है आपको तो भी कैबरगोलिन यूज़ ना करें। और ऐसे पीपल की जिनको लीवर रिलेटेड प्रॉब्लम है, लीवर फेलियर है, लीवर डिसीज़ है, तो भी कैबरगोलिन की टैबलेट नहीं खानी चाहिए। तो ये था हमारा स्पेशल वीडियो लेक्चर कैबरगोलिन के बारे में। तो ऐसे ही मेडिसिन के बेसिक यूज़ वगैरह के बारे में सीखे PHARMAROCKS के ऐप ऊपर की, जहाँ पे आप मेडिकेशंस के बेसिक यूज़, उनका वर्किंग डोज क्या रहता है, साइड इफेक्ट्स क्या रहते हैं, सभी को अच्छे से सीखे। Disease and medicine related course में कि जहाँ पे उनके पीडीएफ एक्सेस कर पाओगे, पीपीटीज, सभी मेडिसिन रिलेटेड लेक्चर के वो भी अफोर्डेबल प्राइस में। तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS और एक्सेस करिए ये कोर्सेज को। Android user Android app download करें, आईफोन यूज़र ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, या फिर ये नंबर पे व्हाट्सएप करके भी आप लिंक्स वगैरह पा सकते हैं।
तो study material, test series and video lecture के लिए ज्वाइन करिए ऐप PHARMAROCKS के अंदर। Android user Android app download करें, आईफोन यूज़र ऐप स्टोर से। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.